आ, इस दुनिया में शैतान या जिन होता है कि नहीं, ये सवाल भारतीय लोगों के मन में आना थोड़ा कठिन है, क्योंकि हिंदू धर्म में शैतान की कल्पना नहीं की है, राक्षस की कल्पना है, उसको पर्यायी शब्द शैतान शैतान उपयोग में लाया जाता है। लेकिन ओल्ड टेस्टामेंट मानने वाले तीनों धर्म शैतान की कल्पना मानते हैं, चाहे वो जू धर्म हो, यहूदी धर्म हो, चाहे वो क्रिश्चियन धर्म हो, चाहे वो मुस्लिम धर्म हो, ये तीनों ओल्ड टेस्टामेंट मानने वाले धर्म हैं। इन तीनों धर्म में ऐसी कल्पना है कि शैतान नाम की एक निगेटिव शक्ति होती है और भगवान नाम की एक पॉजिटिव शक्ति होती है। इन दोनों में हमेशा संघर्ष चलते रहता है। ये शैतान इस पृथ्वी पर के कुछ लोगों को कंट्रोल करता है और कुछ इंसानों के जरिए भगवान के जो लोग हैं उनका वो पराभव हमेशा करते जाता है, उनको मारते जाता है। इस ढंग की कल्पना है। अगर भगवान का राज पृथ्वी पर रहना चाहिए तो ये शैतान जगाने वाले जो लोग हैं, शैतान की पूजा करने वाले जो लोग हैं, शैतान को आ, मदद करने वाले जो लोग हैं, उनको ख़त्म करना चाहिए। ये कई सालों से ये मान्यता रही है और हजारों लाखों लोग इस कारण मारे गए हैं। अब बेसिकली इस दुनिया में ना शैतान होता है, ना ये शैतान किसी को पजेस करता है, ना ये शैतान किसी व्यक्ति को कंट्रोल करता है। ये केवल कल्पना है, कल्पना के अलावा कुछ भी नहीं है। जीन, परी, ये भी कल्पनाएं ऐसी ही कल्पनाएं हैं। ना इस दुनिया में कोई जीन होता है, ना कोई भूत होता है, ना कोई परी होती है, ना शैतान होता है। ये धार्मिक आधारों पर निर्माण किए गए कुछ अंधविश्वास है जिसको आज भी लोग धार्मिक संस्कारों के कारण मानते हैं, लेकिन ऐसा कोई शैतान नहीं होता है। अब जैसे भानामती की केस है, उसको विस्तार से हम भानामती इस विषय में लेंगे। इसको पोल्टरजिस्ट फिनोमेना कहते हैं कि घर के बर्तन अपने आप हिल रहे हैं, गिर रहे हैं, कपड़े किसी के शरीर पर के अपने आप फट रहे हैं, आग अपने आप लग रही है, घरों पर पत्थर आकर गिरते हैं, खाना पकाते वक्त खाने का कोयला बन जाता है, वगैरह वगैरह। इस ढंग की जो घटनाएं आत्मा घटाती है ऐसा माना जाता है। अगर यही भानामती किसी मुस्लिम घर में होती है तो ऐसा माना जाता है कि यह शैतान का प्रकोप है। ऐसे कई शैतान के प्रकोप या शैतान की कारगुजारी मैंने हैंडल की है, मुस्लिम घरों में भी हैंडल की है और हमेशा वहाँ सिद्ध करते आया हूँ कि ऐसा शैतान नाम की कोई चीज़ नहीं होती है।
ये काफ़ी किस्से हम भानामती के केस में देखेंगे। ना ही इस दुनिया में भगवान होता, सॉरी, ना ही इस दुनिया में शैतान होता है, ना ही जिन होता है, ना ही परी होती है, ना ही भूत होता है। ये केवल हमारी कल्पनाएं हैं। इतना हमने आज की दुनिया में ध्यान में रखना चाहिए, यही सत्य है।